गुड मॉर्निंग एवरीवन, स्वागत है आप सभी का GK Zone में। तो गाइस आज हम करेंगे computer practice set number three, TCS pattern पर आधारित है और इसमें कुल ट्वेंटी प्रश्न है। तो चलिए दोस्तों स्टार्ट करते हैं। पहला प्रश्न है, थोड़ा सा पीडीएफ धुंधला है लेकिन मैनेज कर लीजिएगा आवाज़ को सुनकर, ठीक है। कंप्यूटर की मेन मेमोरी इस नाम से भी जानी जाती है। तो कंप्यूटर की जो मेन मेन मेमोरी होती है उसे प्राइमरी मेमोरी कहते हैं। नेक्स्ट है दूसरा, अस्थायी रूप से टेक्स्ट और डेटा स्टोर करने और बाद में उन्हें किसी दूसरे लोकेशन में पेस्ट करने के लिए किसका प्रयोग किया जाता है? तो ये हो जाएगा क्लिपबोर्ड। जब हम कोई चीज़ को कॉपी करते हैं या कट करते हैं तो क्लिपबोर्ड में सेव हो जाता है। उसके बाद हम जब पेस्ट करते हैं तो क्लिपबोर्ड से उस लोकेशन पर सेव हो जाता है। नेक्स्ट है तीसरा, यूजर द्वारा डॉक्यूमेंट को दिया गया नाम क्या कहलाता है? यूजर द्वारा डॉक्यूमेंट को जो नाम दिया जाता है उसे हम फाइल नेम कहते हैं। नेक्स्ट है, सीपीयू क्लॉक की स्पीड सामान्यतः व्यक्त की जाती है। तो सीपीयू क्लॉक की स्पीड जो है यह मेगा हर्ट्ज में व्यक्त किया जाता है। आंसर हो जाएगा option number A, mega hertz. Next है, तो इसमें कुछ एडिशनल इंफॉर्मेशन भी बता देती हूँ मैं। सामान्यतः क्लॉक स्पीड जो है मेगा हर्ट्ज यानी मिलियन पल्स प्रति सेकेंड या जी एच जेड यानी गीगा हर्ट्ज या बिलियन पल्स प्रति सेकेंड में मापी जाती है। आजकल के पर्सनल कंप्यूटर 100 मेगा हर्ट्ज और एक गीगा हर्ट्ज से अधिक क्लॉक स्पीड से रन करता है। चलिए नेक्स्ट देखते हैं पांचवा नंबर प्रश्न। कंप्यूटर एसेस की सुविधा देने से पूर्व कंप्यूटर यूजर नेम और पासवर्ड मैच करने के लिए डैश की जांच करता है। तो किसकी जांच करता है? डेटाबेस की जांच करता है। ऑप्शन नंबर चार इसका आंसर है। नेक्स्ट है, वह साइंस या टेक्नोलॉजी जो मनुष्य के समान बौद्धिक क्षमता वाले मशीनों का निर्माण करने का प्रयास करता है। वह साइंस या टेक्नोलॉजी जो मनुष्यों के समान बौद्धिक क्षमता वाली मशीनों का निर्माण करने का प्रयास करता है उसे कहते हैं आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस। ऑप्शन नंबर तीन। सातवां है, कंप्यूटर डेटा स्टोर करने और कैलकुलेशन के कार्यों को निष्पादित करने के लिए डैश नंबर सिस्टम यूज करता है। तो इसका आंसर है binary number system, option number चार। नेक्स्ट है, वह निर्दिष्ट उपकरण जिसका उपयोग कंप्यूटर सिस्टम की फंक्शनैलिटी में वृद्धि करने के लिए किया जाता है। तो वह निर्दिष्ट उपकरण जो कंप्यूटर सिस्टम की फंक्शनैलिटी में वृद्धि करने के लिए यूज किया जाता है उसे हम कहते हैं पेरिफेरल डिवाइसेस। ऑप्शन नंबर चार।
पेरिफेरल डिवाइस। नाइन्थ है, निम्नलिखित में से कौन सा पासवर्ड पॉलिसी में गुड प्रैक्टिस के रूप में नहीं है? पहला, पासवर्ड की न्यूनतम समय सीमा फिक्स करना। दूसरा है, प्रत्येक ट्रांजैक्शन के लिए एक बार में एक ही पासवर्ड देना। पासवर्ड रीयूज और हिस्ट्री पर प्रतिबंध। चौथा है, केवल दो वर्षों के अंतराल पर पासवर्ड चेंज करने की अनुमति। तो ये बिल्कुल गलत हो जाएगा, मतलब ये शामिल नहीं है। गुड प्रैक्टिस के अंतर्गत ये नहीं आता है कि केवल दो वर्षों के अंतराल पर ही पासवर्ड चेंज करने की अनुमति दी जाए। चलिए आगे देखते हैं दसवां नंबर प्रश्न। यदि हम ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन, एक सेकेंड गाइस, तो चलिए कंटिन्यू करते हैं। दसवां नंबर प्रश्न है, यदि हम ब्रॉडबैंड इंटरनेट कनेक्शन शेयर करना चाहते हैं तो इसके लिए नेटवर्क पर डैश का, डैश को इंस्टॉल करना पड़ता है। तो ये राउटर को इंस्टॉल करना पड़ता है। दस का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर ए। ग्यारहवा है, वह प्रोग्राम जो हार्डवेयर के समान परमानेंट है और जिसे रोम में स्टोर किया जा सकता है, क्या कहलाता है? तो ये हो जाएगा फर्मवेयर। बारहवा है, कंप्यूटर की कॉमन मेमोरी रैम का अर्थ क्या है? तो रैम का अर्थ होता है random access memory, option number तीन। तेरहवा है, हार्ड डिस्क के सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया में सॉफ्टवेयर प्रोग्राम की कॉपी करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? हार्ड डिस्क के सेकेंडरी स्टोरेज मीडिया से सॉफ्टवेयर प्रोग्राम को कॉपी करने को क्या कहते हैं? इंस्टॉलेशन, ऑप्शन नंबर चार। चौदहवा है, फाइलों को एक मशीन से दूसरे मशीन में ट्रांसफर करने के लिए निम्नलिखित में से किस टीसीपी या आईपी एड्रेस का प्रयोग किया जाता है? तो एफटीपी हो जाएगा। एफटीपी का फुल फॉर्म होता है फाइल ट्रांसफर प्रोटोकॉल। पंद्रहवा है, इंटीग्रेटेड सर्किट डैश। तो इंटीग्रेटेड सर्किट क्या है? तो इंटीग्रेटेड सर्किट एक छोटे सिलिकॉन चिप पर गढ़ी गई होती है, ठीक है, तो ऑप्शन नंबर चार हो जाएगा। सोलहवा है, वायरस का विस्तारित रूप क्या है? तो वायरस का फुल फॉर्म होता है vital information resource under siege. सोलह का आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर दो। सत्रहवा है, किसी दूसरे सिस्टम में अनऑथराइज एक्सेस करने की प्रक्रिया क्या कहलाती है? तो ये हैकिंग कहलाती है। अठारहवा है, वेब पेज का कोड लिखने के लिए प्रयोग किया जाता है। तो वेब पेज पर कोड लिखने के लिए H T M L language का प्रयोग किया जाता है, यानी हाइपर टेक्स्ट मार्कअप लैंग्वेज। उन्नीसवा है, रिसाइकल बिन का क्या कार्य है? तो जब हम कोई चीज़ डिलीट करते हैं तो वो डिलीट फाइल जो है रिसाइकल बिन में स्टोर हो जाता है, तो ये डिलीटेड फाइल को स्टोर करने का कार्य करता है। आज का आखिरी प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन इनपुट डिवाइस नहीं है? तो mouse pad, touch pad, keyboard और ऑप्टिकल स्कैनर। तो देखिए माउस अगर रहता तो ये नहीं होता, लेकिन माउस पैड जो है एक चौकोर सा सतह होता है जिसमें माउस रखने से ये अच्छी तरीके से चलता है। तो ये कोई न तो इनपुट डिवाइस है ना आउटपुट डिवाइस है, ये बस इसको एक खुरदरा सतह प्रोवाइड करता है ताकि माउस जो अच्छे तरीके से चल सके। तो इसका आंसर हो जाएगा माउस पैड, ठीक है। तो गाइस वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.